नमस्कार, NEXT9NEWS देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। राजस्थान में मंत्रिमंडल विस्तार आज हो सकता है। दरअसल आपको बता दें कि मुख्यमंत्री BhajanlalSharma जो लगातार तैयारी करते हुए नजर आ रहे हैं नए मंत्रिमंडल की कि आखिरकार किसे जगह दी जाए और किसे नहीं। कहा जा रहा है कि मंत्रिमंडल में 30 मंत्रियों को शामिल किया जाएगा, यानी कि मध्य प्रदेश से भी छोटा कैबिनेट राजस्थान का हो सकता है। हालांकि बाद में इसे बढ़ाया भी जा सकता है। इस दौरान इस बात को लेकर भी चर्चा हो रही है कि नए मंत्रिमंडल में किसे जगह दी जाएगी। वसुंधरा राजे के करीबियों को जगह मिलेगी, baba balaknath को जगह मिलेगी, गजेंद्र सिंह शेखावत को जगह मिलेगी। इन नामों को लेकर चर्चा हो ही रही थी कि अब BhajanlalSharma ने एक और बड़ा ऐलान कर दिया है। BhajanlalSharma ने कहा है कि अब राजस्थान में 450 रुपए का cylinder वो देने वाले हैं। नए साल से ये जो उनका फैसला है वो एक तरीके से योजना में परिवर्तित हो जाएगा। राजस्थान की जनता के लिए जो बड़ी सौगात BhajanlalSharma ने दी है, क्या ये सच साबित हो जाएगी? क्योंकि कई बड़ी योजनाएं सरकार लाती तो है, लेकिन जमीनी स्तर पर उन्हें, अ, लाने में, काम करने में काफी ज्यादा परेशानी होती है। कई बार तो देखा जाता है कि कुछ योजनाएं सिर्फ कागजों तक ही सिमट कर रह जाती है। क्या 450 रुपए में cylinder देने की जो योजना बनाने के बारे में BhajanlalSharma ने ऐलान किया है, क्या नए साल पर राजस्थान की जनता को ये बड़ी सौगात वो दे पाएंगे? इसके साथ क्या आज राजस्थान में नए मंत्रिमंडल का गठन हो पाएगा? देखना काफी अहम होगा, क्योंकि राजस्थान को लेकर के भारतीय जनता पार्टी कई बड़े ऐलान करती हुई नजर आई थी, लेकिन सरकार बनने के बाद क्या उन ऐलान को अब सच करते हुए नजर आएंगे योजनाओं के तौर पर, देखना काफी अहम होगा। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।